Hello friends, welcome to the Rashmi classes. हम लोग पढ़ रहे हैं NCERT class 11 biology book. पिछले के क्लासों में हमने चैप्टर टू जीव जगत का वर्गीकरण में Monera kingdom and Protista kingdom को देख लिया है। आज हम लोग फंजाई किंगडम के बारे में जानेंगे। ओके, तो शुरू करते हैं फंजाई किंगडम। 2.3 कवक जगत। परपोषी जीवों में फंजाई का जीवन जगत में विशेष अद्भुत स्थान है। इनकी आकार की तथा वास स्थानों में बहुत भिन्नता होती है। आपने नम रोटी व सड़ते हुए फलों में कवक को देखा होगा। सामान्य छत्रक तथा कुकुरमुत्ता भी फंजाई है। सरसों की पत्तियों पर स्थित सफ़ेद धब्बे परजीवी फंजाई के कारण होते हैं। कुछ एक कोशिक फंजाई जैसे यीस्ट का उपयोग रोटी तथा बियर बनाने के लिए किया जाता है। अन्य फंजाई पौधे तथा जंतुओं के रोग के कारण होते हैं। उदाहरण के लिए गेहूं में कीकट रोग पक्सीनिया के कारण होता है। कुछ फंगल जैसे पेनिसिलियम से प्रतिजैविक यानी एंटीबायोटिक का निर्माण होता है। फंजाई विश्वव्यापी है और ये हवा, जल, मिट्टी में तथा जंतु एवं पौधों पर पाए जाते हैं। ये गर्म तथा नम स्थानों पर सरलता से उग जाते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि हम अपने भोजन को रेफ्रिजरेटर में क्यों रखते हैं? हाँ, इससे हम अपने भोजन को बैक्टीरिया तथा फंजाई के कारण खराब होने से बचाते हैं। फंजाई तंतुमयी होते हैं, लेकिन यीस्ट जो एक कोशिक है इसका अपवाद है। ये लंबे पतले धागे की तरह की संरचना होती है जिन्हें कवक तंतु कहते हैं। कवक तंतु के जाल को कवक जाल कहते हैं। कुछ कवक तंतु सतत नलिकाकार होते हैं जिनमें बहुकेंद्रिक कोशिका द्रव भरा होता है, जिन्हें संकोशिकीय कवक तंतु कहते हैं। अन्य कवक तंतुओं में पट्टीय होती है। फंजाई की कोशिका भित्ति काइटिन तथा पॉलीसेकेराइड की बनी होती है। अधिकांश फंजाई परपोषी होते हैं। वे मृत बेट्रिटस से घुलनशील कार्बनिक पदार्थों को अवशोषित कर लेते हैं, अतः इन्हें मृतजीवी कहते हैं। जो फंजाई सजीव पौधों तथा जंतुओं पर निर्भर करती हैं उन्हें परजीवी कहते हैं। ये शैवाल तथा लाइकेन के साथ तथा उच्च वर्गीय पौधों के साथ कवक मूल बनाकर भी रह सकते हैं। ऐसी फंजाई सहजीवी कहलाती है। फंजाई में जनन कायिक खंडन, विखंडन तथा मुकुलन विधि द्वारा होता है।
अलैंगिक जनन बीजाणु जिसे कोनिडिया कहते हैं तथा धानी बीजाणु अथवा चल बीजाणु द्वारा होता है। लैंगिक जनन निषिक्तांड एस्कस बीजाणु तथा बेसिडियम बीजाणु द्वारा होता है। विभिन्न बीजाणु सुस्पष्ट संरचनाओं में उत्पन्न होते हैं जिन्हें फलनकाय कहते हैं। लैंगिक चक्र में निम्नलिखित तीन सोपान होते हैं। फर्स्ट है दो चल तथा अचल युग्मकों के प्रोटोप्लाज्म का संलयन होना, इस क्रिया को प्लाज्मोगीमा कहते हैं। सेकंड है दो केंद्रकों का संलयन होना जिसे केंद्रक संलयन कहते हैं। थर्ड पॉइंट है युग्मनज में मियोसिस के कारण अगुणित बीजाणु बनना। लैंगिक जनन में संयोज्य संगम के दौरान दो अगुणित कवक तंतु पास पास आते हैं और संलयन हो जाता है। कुछ फंजाई में दो गुणित कोशिकाओं में संलयन के तुरंत बाद एक द्विगुणित कोशिका बन जाती है। यद्यपि अन्य फंजाई में एक मध्यवर्ती द्विकेंद्रिक अवस्था अर्थात एक कोशिका में दो केंद्रक बनते हैं। ऐसी परिस्थिति को केंद्रक युग्म कहते हैं तथा इस अवस्था को फंगस की द्विकेंद्रक प्रावस्था कहते हैं। बाद में पैतृक केंद्रक संलयन हो जाता है और कोशिका द्विगुणित बन जाती है। फंजाई फलनकाय बनाती है जिसमें न्यूनीकरण विभाजन होता है, जिसके कारण अगुणित बीजाणु बनते हैं। कवक जाल की आकार की बीजाणु बनने तथा फलनकाय बनने की विधि जगत को विभिन्न वर्गों में विभक्त करने का आधार बनते हैं। 2.3.1 फाइकोमाइसिटीज। फाइकोमाइसिटीज जलीय आवासों, गली सड़ी लकड़ी, नम तथा सीलन भरे स्थानों अथवा पौधों पर अविकल्पीय परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। कवक जाल अपट्टीय तथा बहुकेंद्रिक होता है। अलैंगिक जनन चल बीजाणु अथवा अचल बीजाणु द्वारा होता है। ये बीजाणु धानी में अंतर्जातीय उत्पन्न होते हैं। दो युग्मकों के संलयन से युग्माणु बनते हैं। इन युग्मकों की आकार की एक जैसी अथवा भिन्न हो सकती है। इसके सामान्य उदाहरण म्यूकर, राइजोपस, रोटी के कवक को राइजोपस कहते हैं, तथा एल्बुगो, सरसों पर जो लगने वाला जो फंगस होता है उसे एल्बुगो कहते हैं। नेक्स्ट क्या है? 2.3.2 एस्कोमाइसिटीज। इसे सामान्यतः थैली फंजाई भी कहते हैं। विरले पाए जाने वाले एस्कोमाइसिटीज एक कोशिक जैसे यीस्ट के अलावा ये बहुकोशिक जैसे पेनिसिलियम होती है। ये मृतजीवी, अपघटक, परजीवी अथवा समलरागी होते हैं। कवक जाल शाखित तथा पटीय होता है। अलैंगिक बीजाणु कोनिडिया होता है जो विशिष्ट कवक जाल जिसे कोनिडीमथर कहते हैं पर बहिर्जात रूप से उत्पन्न होती है। कोनिडिया अंकुरित होकर कवक जाल बनाते हैं। लैंगिक बीजाणु को एस्कस बीजाणु कहते हैं। ये बीजाणु थैलिकस एस्कस में अंतर्जातीय रूप से उत्पन्न होते हैं। ये एसाई विभिन्न प्रकार के फलनकाय में लगी रहती है जिन्हें एस्कोकार्प कहते हैं।
इसके कुछ उदाहरण हैं एस्परजिलस, क्लेविसेप तथा न्यूरोस्पोरा है। न्यूरोस्पोरा का उपयोग जैव रासायनिक तथा अनुवांशिक प्रयोगों में बहुत किया जाता है। इसी कारण यह पादप जगत के ड्रोसोफिला के समान प्रसिद्ध है। इस वर्ग में आने वाले मोरिल तथा टफन खाने योग्य होते हैं और इन्हें सुस्वादु भोजन समझा जाता है। 2.3.3 बेसिडिओमाइसिटीज। बेसिडिओमाइसिटीज के ज्ञात सामान्य प्रकार मशरूम, ब्रेक्ट फंजाई अथवा पफ बॉल हैं। ये मिट्टी में लट्ठे तथा वृक्ष के ठूंठों पर तथा सजीव पादपों के अंदर परजीवी के रूप में उगते हैं, जैसे कीकट तथा कंड। कवक जाल शाखित तथा पट्टीय होते हैं। इसमें अलैंगिक बीजाणु प्रायः नहीं होते हैं, लेकिन कायिक जनन लेकिन कायिक जनन खंडन विधि द्वारा बहुत सामान्य है। इसमें अलैंगिक बीजाणु प्रायः नहीं होते, लेकिन कायिक जनन खंडन विधि द्वारा बहुत सामान्य है। इसमें लैंगिक अंग नहीं होते हैं, लेकिन इसमें प्लाज्मोगैमी विभिन्न हिस्टोनों वाले दो कायिक कोशिकाओं अथवा जीन प्रारूप के संलयन से होती है। इसमें बनने वाली संरचना द्विकेंद्रिक होती है, जिससे अंततः बेसिडियम बनते हैं। बेसिडियम में केंद्रक संलयन तथा मियोसिस होता है, जिसके कारण चार बेसिडियम बीजाणु बनते हैं। बेसिडियम बीजाणु बेसिडियम पर बहुरजाति उत्पन्न होते हैं। बेसिडियम फलनकाय में लगे रहते हैं, जिसे बेसिडियोकार्प कहते हैं। इसके कुछ सामान्य उदाहरण एगैरिकस, जिसे मशरूम कहते हैं, एस्टिलेगो तथा पक्सीनिया है। 2.3.4 ड्यूटेरोमाइसिटीज। इसे प्रायः अपूर्ण कवक भी कहते हैं, क्योंकि इसकी केवल अलैंगिक तथा कायिक प्रावस्था ही ज्ञात हो पाई है। जब इस फंजाई की लैंगिक प्रावस्था की खोज हो जाती है, तब उसे उसके उचित वर्ग में रख दिया जाता है। यह भी संभव है कि अलैंगिक तथा कायिक प्रावस्थाओं को एक नाम दे दिया गया हो और लैंगिक प्रावस्था को दूसरे वर्ग में। बाद में जब उन्हें अनुबंधों का पता लगा तो फंजाई की उचित पहचान हो गई, तब उन्हें ड्यूटेरोमाइसिटीज से निकाल लिया गया। एक बार जो ड्यूटेरोमाइसिटीज के सदस्य की उचित प्रावस्था का पता लग जाए, तब उन्हें तब उन्हें एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज में सम्मिलित कर देते हैं। ड्यूटेरोमाइसिटीज केवल अलैंगिक बीजाणुओं, जिन्हें कोनिडिया कहते हैं, से जनन करते हैं। इसके कवक जाल पट्टीय तथा शाखित होते हैं। इसके कुछ सदस्य मृतजीवी अथवा परजीवी होते हैं, लेकिन उनके अधिकांश सदस्य अपशिष्ट के अपघटक होते हैं और खनिज के चक्रण में सहायता करते हैं। इसके कुछ उदाहरण अल्टरनेरिया, कोलिटोट्राइकम तथा ट्राइकोडर्मा है।